तरह के कुछ अंच होए हिससे जो जंगल वहां पर ती चार साल सा हम लोग इन सारे शेत्रों के अंदर विचरन करने वह अलग प्रकार के पश्चु पक्षी पेड प्रजातिया और उनके बारे में जानकारी इकृता करने इसी दौर में कहीं परकार के अलगा नहीं परजातिया मिली कुछ घासी मिली जो भी लुब दो चुकी थी एक पौदा ऐसा था जिसके बारे हमने सिर्फ किताबों में सुना था और हम ढूंड भी रहते पर हमने सोचा नहीं था कोपी हमें मिलेगा पर आज आज जो हम घड़े हैं यह वही पेड़ है जिसको हम बहुत शिद्द से तो एक लोता और एक मात्र पौदा यह ऐसा है जो हमें आज तक हमारी विद्वरों में घुमते वे मिला है इसको कहते हैं सरगोरा अगर देखा जाए और कहा जाए तो यह मोरिंगा की हमारे रेकिस्तान की लोकल यहां की लिवाल वे हां आज की टाइम में और किसानों यहां इसकी खेती करो जो किसानों यह नियुक्त बोला जाता था उनकी लिए सबसे बड़ा एक्जामपल है कि हमारे यह मोरिंगा का पौदा है पर दुख की बात यह जो हमें अब तक है आगे हमें मिलेंगे तो उसके बारे मह इसका बोटनिकल नाम है मोरिंगा कॉंसैनियस इसके बाद जैसे आप देख सकते हैं इसके फूल है बहुत ही सफेद रंक्या है और चमेली की तरह दिखते हैं प्लस इनकी जो खुश्बू है इस तरीके से भी मैं खड़ा हूं इस पेड़ के नीचे नीचे की मिक्स खुश्बू होती है वह खुश्बू है मदुमक्या इसके उपर बिनमनारी है और आप खुद देख सकते हैं कि तना कितना पुराना और यह लोता-पौदा कितने सालों स कितने वर्शों से अपना अस्तित्व की लड़ाई यहां पर लड़ रहा है अब यहां से यह देखिए इसके नीचे की तरफ इसके जड़ है यह इसके तने है और मैं खुश्बूट का आदमी हो और आप उसे कंपैर करके देख सकते हैं यह है कितना बड़ा पौदा फाइन अलिए दोस्तों वल मंडल की तरह में कुछ बहुत ही बहतर मिला है और देखे आने वाले समय में और भी कुछ बहतर मिलेगा अब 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 कि कि अब